हेलो और वेलकम आप देख रहे हैं, आप बॉलिवूट गफ शर्फ आपके साथ, मैं हूँ आपकी होस्ट और आपके दोस्त काजोल विकी कॉर्शल और काट्रीना कैफ किसी ना किसी वजह से सूर्ख्यों में बने रहते हैं फिलाल इस स्टार कपल का एक विडियो सोशल मीडिया पर काफी वारल हो रहा है इस विडियो में विकी और कैट बिजनेस क्लास छोड़कर एकनॉमिक क्लास में सफर करते नजर आ रहे हैं वही फैंस दोनों की जमकर तारीफ कर रहे हैं और उन्हें डाउन टूर्ट बता रही है सारा लिखान इन दिनों यूके में विंटर वकेशन के लिए गई हुई है उनके साथ उनकी मा अमिता सिंग भी है सारा ने भी ते दिन अपने इंस्टरग्राम स्टोरी पर यूके ट्रिप की कई तस्वीरे शेयर की एक तस्वीर में वे अपनी मा और एक हे स्टालिस्ट के साथ विंटर आउट्टिट में पोस देती नजर आई तो वहीं एक स्लो वीडियो में वो स्वींग पूल में नहाती हुई बला खुच्सूरत लग रही है सोशल मीडिया सेंसेशन उर्फी जावेद की मुश्किले बढ़ गई है अक्ट्रिस को दुबई में ओपन एरिया में रिविलिंग आउट्ट में वीडियो शूट करना भारी पड़ गया उन्हें ऐसा करने पर दुबई पुलिस नहीं रासत मिले लिया है और अब उनसे फूश्ताज की जा रही है अरजुन कपूर की मोस्ट लवेटिट फिल्म कुट्टे का ट्रेलर रिलीज हो गया है जिसे फैंस काफी पसंद कर रहे है वहीं अरजुन की छोटी बहन और मिली एक्ट्रिस जान्वी कपूर ने कुट्टे के ट्रेलर पर अपनी रियाक्शन दिया है जानवी ने अपनी इंस्टा स्टोरी पर ट्रेलर शेर करते वे लिखा ये कितना बीमार सा लग रहा है मैं बहुत एक्साइटिड हूँ और मैं इंतजार नहीं कर सकती लुक सिक उन्होंने कुत्ते के पोस्टर को भी शेर किया और लिखा ये ट्विलर जंगली लग रहा है सॉलिड स्टफ वहीं अरजुने जानवी की इंस्टाग्राम स्टोरी पर रियाक्शन देते वी लिखा इसे जल से जल आपको दिखा रहा हूँ साउथ से लेकर बॉलिवूड की कई फिल्मों में काम कर चुकी खुबसूरत अक्ट्रेस तमना भाठिया अज अपना 33 वाज जन दिन मना रही है उनका जन में एक दिसंबर 1989 को मुंबई में हुआ था उन्होंने मनिकची कपूर एजुकेशन ट्रस्ट कूल मुंबई से पढ़ाई की तमना ने 15 साल के उमर में साल 2005 में चांस अरोशन चहरा फिल्म से वॉलिवूड में रेव्यू किया अलाकि उनकी पहली फिल्म बॉक्स ओफिस पर नहीं चल पाई इसी साल उन्होंने श्री के साथ अपनी तेलिगू फिल्म की शिर्वात की उन्होंने 2006 में फिल्म केंडी के साथ तमिल फिल्म की शिर्वात की तमना को तेलिगू फिल्म हैपी डेज और 2007 में रिलीज हुई कमिल फिल्म कलावरी से इंडूस्ट्री में पहचान मिरी साल 2015 में आई फिल्म बाहुबली दा बिगिनिंग और 2017 में आई फिल्म दा बाहुबली कंक्लीजन ने अक्ट्रस को बुलंदियों पर पहुचा दिया तमर्ना भात्या हिमत वाला हम श्रकल और एंटर्टेन्मेंट जैसी बॉलिवुड फिल्मों में नज़र आ चुकी है तो ऐसी चटपटी और मसालेदार खबरों के लिए आप देखते रहें बॉलिवुड कंशाब